पप्पू यादव लगातार राहुल गांधी, सोनिया गांधी या प्रियंका गांधी या जितने गांधी परिवार के जो चेहरे हैं उनका हवाला देते हुए नजर आ रहे हैं और साफ तौर पर कहते हैं कि जो कांग्रेस पार्टी की आला कमान है उसका आशीर्वाद मेरे साथ है और कहीं ना कहीं और इस बात को भी कह रहे हैं कि राहुल गांधी को मैं पीएम।
इसके ऊपर से आला कमान से देखिए अभी तक इस बात को लेकर न राहुल गांधी कुछ बोले हैं ना प्रियंका गांधी कुछ बोली हैं। अब पप्पू यादव कांग्रेस से तो कुछ नहीं कह रहे, क्योंकि कांग्रेस पूरी तरह से थोड़ा सा भी साथ पूरा तो मैं क्या ही बोलूं, थोड़ा सा भी साथ देखिए पप्पू यादव का नहीं दे रही है, लेकिन वो लालू यादव और उनके बेटे पर जमकर निशाना।
वक्त उनके साथ कोई भी कांग्रेस का नेता मौजूद नहीं था जो ये बात स्पष्ट कर रहा था कि सामने जग जाहिर होकर के सामने आकर के कांग्रेस पप्पू यादव का समर्थन नहीं कर रही, लेकिन पीछे से समर्थन हो सकता है। तो राहुल गांधी से मिलना, राहुल गांधी से इस संबंध में मुलाकात करने की संभावना इस तरीके
नमस्कार, मैं नाज़मीन खान और आप देख रहे हैं SPN9news. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे खास प्रोग्राम बात सच की में। जिस बात का डर बिहार में था वही बात हो गई। महागठबंधन टूटने की कगार पर पहुंचता हुआ नजर आ रहा है। महागठबंधन में जो सहयोगी दल जुड़े थे वही अब खफा होते हुए नजर आ रहे हैं, जिसका खामियाजा लोकसभा चुनाव पर पड़ता हुआ दिखाई देगा। दरअसल बात यहां पर की जा रही है राजेश रंजन उर्फ पप्पू यादव की। पप्पू यादव हाल ही में कांग्रेस पार्टी में शामिल हुए थे। पप्पू यादव ने डंके की चोट पर यह कहा था कि पूर्णिया से चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे, लेकिन आरजेडी ने खेल बिगाड़ दिया। आरजेडी की बात करें तो वो सीट अपने पाले में कर ली और जेडीयू से नाराज होकर आरजेडी में शामिल हुई बीमा भारती को ये टिकट सौंप दिया गया। तीन अप्रैल को नामांकन दाखिल करते हुए भी नजर आई, लेकिन चार अप्रैल को पप्पू यादव ने भी नामांकन किया और ये कहते हुए नजर आए कि अगर कांग्रेस पार्टी की तरफ ये सीट नहीं आती है और आरजेडी ये सीट कांग्रेस पार्टी को नहीं देती है तो मैं निर्दलीय चुनाव लड़ने के लिए तैयार हूं, क्योंकि मुझे बस पूर्णिया ही चाहिए। अब उसी पूर्णिया के लिए निर्दलीय नामांकन दाखिल कर दिया है। इसके बाद आठ अप्रैल की तारीख भी निकल चुकी है, जहां नाम वापस लेने की प्रक्रिया होनी थी। अब पप्पू यादव को चुनाव चिन्ह भी मिल जाता है, कैंची चलाते हुए नजर आएंगे। लेकिन अब पप्पू यादव क्या क्या होगा, क्या निर्दलीय अगर चुनाव लड़ रहे हैं तो कांग्रेस पार्टी क्या कोई बड़ा एक्शन लेती हुई अब नजर आएगी? इससे जुड़े हुए तमाम सवाल यहाँ पर बनते हैं। न्यूज रूम में मौजूद है सिराज, मेरे साथ मौजूद है। सिराज, तो पहले आपका बहुत बहुत स्वागत है। सिराज, जिस तरीके से पप्पू यादव की बात करें, सब कुछ हो गया है एक तरीके से, अब निर्दलीय चुनाव लड़ते हुए नजर आएंगे अगर वो दावे पे दावे किए जा रहे हैं तो, तो अब कांग्रेस पार्टी क्या वाकई पार्टी से निष्कासित करती हुई नजर आएगी? क्या ये गठबंधन टूट जाएगा अब?
जी बिल्कुल, कहीं ना कहीं गठबंधन तो ना टूटे, लेकिन कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी जो है वो पप्पू यादव के खिलाफ कड़े एक्शन जरूर ले सकती है, क्योंकि जिस तरीके से आज जो है कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश सिंह ने कहा है कि साफ तौर पर कि अगर चुनाव प्रचार के दौरान पप्पू यादव ये कांग्रेस के जो झंडे हैं उसका उपयोग करते हैं तो कहीं ना कहीं उनके खिलाफ हम चुनाव आयोग का रुख भी कर सकते हैं।
और जिस तरीके से जो कांग्रेस के प्रवक्ता हैं रविंद्र राठौर, उन्होंने भी साफ तौर पर कहा कि पप्पू यादव के खिलाफ अब कांग्रेस पार्टी विचार करेगी। लेकिन एक बात गौर करने वाली उन्होंने कही कि जिस तरीके से पप्पू यादव ने अपनी पार्टी का विलय तो कर लिया, लेकिन कहीं ना कहीं कांग्रेस का जो रूल है उसके मुताबिक कोई भी अगर उनकी पार्टी से सदस्यता लेता है तो दिल्ली के बाद कहीं ना कहीं जिस राज्य में भी वो जाता है तो वहाँ पे जो कमेटी है या वहाँ पे जो ऑफिस है, कार्यालय है, वहाँ पे जाकर भी जो है प्राथमिक सदस्यता लेनी होती है। और पप्पू यादव ने ये नहीं किया और इसी का हवाला देते हुए कहीं ना कहीं कांग्रेस पार्टी लालू यादव को एक सब्र देने का प्रयास कर रही है कि पप्पू यादव जो है वो कांग्रेस के प्राथमिक सदस्य नहीं है, तो हम किस जो है रूल के तहत जो है हम उन्हें कांग्रेस पार्टी से बाहर करें। तो कहीं ना कहीं असमंजस की स्थिति है। और जिस तरीके से पप्पू यादव लगातार राहुल गांधी, सोनिया गांधी या प्रियंका गांधी या जितने गांधी परिवार के जो चेहरे हैं उनका हवाला देते हुए नजर आ रहे हैं और साफ तौर पर कहते हैं कि जो कांग्रेस पार्टी की आलाकमान है उसका आशीर्वाद मेरे साथ है। और कहीं ना कहीं और इस बात को भी कह रहे हैं कि राहुल गांधी को मैं पीएम बनाने में सहयोग करूंगा। तो कहीं ना कहीं एक कार्ड जो कह सकते हैं कि विक्टिम कार्ड तो जरूर खेलते हुए नजर आ रहे हैं साफ तौर पर वो। और प्रदेश अध्यक्ष जो अभी तक जो है लगातार बोलते आए हैं इसके खिलाफ, लगातार कहीं ना कहीं पप्पू यादव के खिलाफ जो है बयानबाजी करते हुए नजर आए हैं। लेकिन गौर करने वाली बात यह है कि जो कांग्रेस आलाकमान है उसका अभी तक कोई भी बड़ा रुख देखने को नहीं मिला है। तो निश्चित रूप से ये एक स्क्रिप्टेड स्टोरी लगती है।
पप्पू यादव की बात करें तो पप्पू यादव एक और बड़ा खुलासा करते हुए नजर आते हैं। पप्पू यादव कहते हैं कि यहाँ पर सुपौल मधेपुरा पर अभी तक प्रत्याशी नहीं उतारे गए हैं, यहाँ पर आरजेडी ऐलान करती हुई नजर नहीं आती है, लेकिन पूर्णिया पर अचानक से ऐलान कर दिया जाता है। ये एक बड़ी साजिश के रूप में देखा जा रहा है ताकि पप्पू यादव को ये सीट मिलती हुई नजर ना आए। लेकिन अब जब कांग्रेस का एक्शन होता हुआ नजर आएगा तो क्या चुनाव भी नहीं लड़ पाएंगे पप्पू यादव? क्या ऐसा हो सकता है? तनुज मेरे साथ है, जानने की कोशिश करेंगे कि वो क्या सोचते हैं। तनुज, जैसे कि कांग्रेस पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अखिलेश ने ये कहा कि कार्यवाही जरूर होगी, कार्यवाही पार्टी से निष्कासित करते हुए, गठबंधन तोड़ते हुए भी की जा सकती है, तो क्या ऐसे में ये भी हो सकता है कि पप्पू यादव चुनाव ही ना लड़ पाए? ऐसी भी कोई यहाँ पर नीति सामने आती है, कोई नियम ऐसे भी नजर आते हैं क्या?
नहीं, देखिए पप्पू यादव चुनाव तो ज़रूर लड़ेंगे, चाहे निर्दलीय लड़ें चाहे कांग्रेस के साथ लड़ें। वहाँ के प्रदेश अध्यक्ष तो ये कह रहे हैं कि क्या कहते हैं कि पप्पू यादव को निष्कासित कर दिया जाएगा या किसी कोई भी उनको सजा दी जाए पार्टी की सब तरफ से, कुछ भी हो सकता है। वहीं पप्पू यादव ये कह रहे हैं कि कांग्रेस के जितने कार्यकर्ता हैं वो मेरे साथ हैं और वो ये चाहते हैं कि मैं पूर्णिया से ही चुनाव लड़ूं। तो दोनों ही बातें बहुत अजीब हैं, या तो पप्पू यादव झूठ बोल रहे हैं या कि वहाँ के प्रदेश अध्यक्ष झूठ बोल रहे हैं। हालांकि कांग्रेस के ऊपर से आला कमान से देखिए अभी तक इस बात को लेकर न राहुल गांधी कुछ बोले हैं ना प्रियंका गांधी कुछ बोली हैं। अब पप्पू यादव कांग्रेस से तो कुछ नहीं कह रहे, क्योंकि कांग्रेस पूरी तरह से थोड़ा सा भी साथ पूरा तो मैं क्या ही बोलूं, थोड़ा सा भी साथ देखिए पप्पू यादव का नहीं दे रही है, लेकिन वो लालू यादव और उनके बेटे पर जमकर निशाना साध रहे हैं। नामांकन जैसे ही दाखिल करा उसके बाद भी उन्होंने जमकर वो रोने लगे।
और पप्पू या लालू यादव पर जमकर बरसे कि मेरी राजनीति को खत्म किया जा रहा है, मेरे साथ साजिश रची जा रही है। उसके बाद दो, दो दिन बाद जब आठ तारीख आती है, जिस दिन नामांकन वापस लेने की तिथि थी कि उस दिन उम्मीद लगाई जा रही थी कि पप्पू यादव आज नामांकन वापस ले लेंगे कांग्रेस की धमकी के बाद, लेकिन पप्पू यादव ने तब भी नामांकन वापस नहीं लिया। तब भी पप्पू यादव ने लालू यादव पर जमकर निशाना साधा और कांग्रेस के लिए कुछ भी नहीं कहा। तो देखिए, पप्पू यादव ये तो ज़रूर चाहते हैं, उन्हें पता है कि अगर मैं कांग्रेस के अगेंस्ट जाऊंगा तो मुझे कहीं ना कहीं पार्टी से निष्कासित कर दिया जाएगा। तो मैं आपको बता दूं, पप्पू यादव को पार्टी से निष्कासित नहीं किया जाएगा, वो पार्टी के फेवर में ही बोल रहे हैं, पार्टी के अगेंस्ट में जाकर वो कुछ भी नहीं कर रहे हैं। और शायद ऐसा भी हो सकता है कि ऊपर से आला कमान से ऑर्डर हो कि आप चुनाव लड़ो, आप निर्दलीय चुनाव लड़ो, वो क्योंकि कांग्रेस तो अपनी बात लालू यादव के सामने नहीं रख रही है। और शायद ऐसा भी हो सकता है कि अंदर बात रखी गई हो, लालू यादव ने ना मानी हो, क्योंकि बिहार में आरजेडी का एक दबदबा है अपने आप में, आरजेडी एक बड़ी पार्टी है, लालू यादव जिद्दी नेता है, शुरुआत से ही देखा है आप लोगों ने, पार्लियामेंट में भी देखा होगा जब अटल बिहारी वाजपेयी के सामने जब लालू यादव बोला करते तो दिखाई देती थी, उनकी जिद दिखाई दिया करती थी। तो लालू यादव बीमा भारती को तो वापस लेने का कोई नाम पैदा ही नहीं होता कि वो उनको वापस लें। पप्पू यादव अब क्या ही चुनाव से वापसी करेंगे, अब उन्हें चुनाव तो देखिए लड़ना ही पड़ेगा, नामांकन की तिथि जा चुकी है, अब चाहे वो कांग्रेस के चुनाव चिन्ह पर लड़ें या अपने चुनाव चिन्ह पर लड़ें।
जी बिल्कुल, यहाँ पर अगर निर्दलीय चुनाव लड़ने का ऐलान करते हैं और कर भी दिया है, नामांकन दाखिल करते हुए नजर आए हैं, तो ऐसे में कांग्रेस पार्टी के झंडे का इस्तेमाल, कांग्रेस पार्टी का इस्तेमाल तो पप्पू यादव नहीं कर सकते हैं। लेकिन क्या अब यहाँ पर एक और बड़ा कदम पप्पू यादव उठाते हुए नजर आ सकते हैं? क्या राहुल गांधी से मुलाकात की जा सकती है? क्योंकि जब बार बार वो प्रियंका गांधी वाड्रा का नाम ले रहे हैं, राहुल गांधी का नाम ले रहे हैं, तो क्या पप्पू यादव के जो ये बयान सामने आ रहे हैं, तो क्या राहुल गांधी भी खुलकर बोलते हुए नजर आएंगे? क्योंकि अभी तक उन्होंने पप्पू यादव को लेकर कुछ भी नहीं कहा है। अक्षय मेरे साथ मौजूद हैं, क्या लगता है अक्षय कि क्या राहुल गांधी का जिक्र बार बार करते हुए नजर आए, प्रियंका गांधी का जिक्र करते हुए नजर आए, क्या राहुल गांधी अब पप्पू यादव के समर्थन में कुछ काम करते हुए बिहार में नजर आ सकते हैं?
देखिए, बिल्कुल इस बात की संभावना नजर नहीं आती, लेकिन इसमें वही बात है जो अभी तनुज ने कही कि हो सकता है कि कांग्रेस कहते हैं कि पीछे के दरवाजे से पप्पू यादव को सपोर्ट कर रही है। आप देखिए कि पूर्णिया संसदीय क्षेत्र, पूर्णिया लोकसभा सीट इंडिया गठबंधन के तहत राजद के खाते में चली जाती है, बीमा भारती वहां से उम्मीदवार बन जाती है। अब यहाँ पर पप्पू यादव के आने से पहले या कहें कि पप्पू यादव के नामांकन भरने से पहले तक मुकाबला एनडीए प्रत्याशी और बीमा भारती इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी के ही बीच था। अगर बीमा भारती जीत जाती तो राजद की एक सीट तो ये यहीं की यहीं आ गई थी बिहार में। अब यहाँ पर आप देखिए कि पप्पू यादव के निर्दलीय नामांकन दाखिल करने से सबसे बड़ी सेंधमारी यहाँ पर इंडिया गठबंधन की ही वोट बैंक में होनी है। और सीधे तौर पर कहा जाए तो पप्पू यादव के निर्दलीय नामांकन भरने से बीमा भारती की जीत की संभावनाएं कम हो गई है। और ये कोई यहाँ चौंका देने वाली बात नहीं है, बहुत सी बार देखने को मिलता है, बहुत से राज्यों में देखने को मिलता है कि गठबंधन में के नाम पर यहाँ दल साथ तो होते हैं, राजनीतिक पार्टियां साथ तो होती है, लेकिन अंदर खाने सोच ये रखती है कि सामने वाले का प्रत्याशी हार जाए, क्योंकि गठबंधन कोई यहाँ अनिश्चित काल का गठबंधन नहीं होता, कुछ भरोसा नहीं है गठबंधन छह महीने के बाद टूट जाए, छह दिन के बाद टूट जाए। अब यही चीज यहाँ पर पप्पू यादव को लेकर नजर आ रही है। आप देखिए, पप्पू यादव ने जब यहाँ बीमा भारती के नामांकन भरने के पहले से ही ये बयान देने शुरू कर दी थी कि मैं चार अप्रैल को नामांकन दाखिल करूंगा, चार अप्रैल को मैं चुनावी मैदान में अपनी ताल ठोक दूंगा। उस वक्त तक या उनके इस बयान का किसी भी तरीके से कांग्रेस के क्षेत्रीय नेताओं ने, बिहार कांग्रेस के नेताओं ने कुछ भी समर्थन यहां पर नहीं किया। यहां तक कि ये बात लगाई जा रही थी कि चार अप्रैल को जब पूर्णिया के यहाँ नामांकन भरने के लिए पप्पू यादव पहुंचे, उस वक्त तक भी यह स्पष्ट नहीं था कि वे निर्दलीय नामांकन भरेंगे या पर्चे पर कांग्रेस शामिल करेंगे। लेकिन गौर करने वाली चीज ये थी कि जब पूर्णिया के यहाँ पर नामांकन, पूर्णिया में नामांकन भरने पप्पू यादव पहुंचे तो उस वक्त उनके साथ कोई भी कांग्रेस का नेता मौजूद नहीं था, जो ये बात स्पष्ट कर रहा था कि सामने जग जाहिर होकर के, सामने आकर के कांग्रेस पप्पू यादव का समर्थन नहीं कर रही, लेकिन पीछे से समर्थन हो सकता है। तो राहुल गांधी से मिलना, राहुल गांधी से इस संबंध में मुलाकात करने की संभावना इस तरीके से हो सकती है, लेकिन जग जाहिर तरीके से ये चीज शायद सामने ना आए।
जी बिल्कुल, यहाँ पर कांग्रेस पार्टी बाहरी रूप से देखा जाए तो विरोध करती हुई नजर आ रही है, लेकिन क्या अंदरूनी तरीके से पप्पू यादव का समर्थन करती हुई नजर आएंगे? क्योंकि निर्दलीय चुनाव लड़ना ये महागठबंधन पर ही कहीं ना कहीं चोट पहुंचाता हुआ नजर आएगा। लेकिन अब कांग्रेस पार्टी क्या फैसला लेती हुई नजर आएगी, क्योंकि निगाहें टिकी हुई हैं, क्योंकि कांग्रेस पार्टी की तरफ से अभी तक कुछ भी नहीं कहा गया है और पप्पू यादव अपनी जिद पर अड़े हुए हैं और अब तो चुनाव चिन्ह भी यहाँ पर पप्पू यादव के हाथों में पहुंच जाता है, मिल जाता है। लेकिन अब क्या होगा बिहार में? क्या पप्पू यादव निर्दलीय चुनाव लड़ेंगे? तो क्या जो भारतीय जनता पार्टी से हैं संतोष कुशवाहा, जो आरजेडी की तरफ से बीमा भारती हैं, क्या एक कड़ा मुकाबला इन तीनों के बीच में होता हुआ नजर आएगा? क्या पप्पू यादव जो समर्थन जनता उनका करती हुई दिखाई दे रही है, तो क्या वाकई पूर्णिया एक बार फिर से पप्पू यादव के हाथों में पहुंचती हुई नजर आएगी? इस मुद्दे को लेकर आपकी क्या राय, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देखते रहें SPN9news। धन्यवाद।